ये देखिए गाइस, अजब गजब पराठे, methi ke paratha, जो कि ना बेलना है ना डो लगाना है, बिल्कुल यम्मी और टेस्टी पराठे। आप जितना चाहें उतना क्रिस्पी करें और जितना चाहें उतना मुलायम बनाएं। देख सकते हैं गाइस, इतना ये मुलायम पराठा बना है ना कि इसको कोई भी खाए। हमारे यहाँ दही के साथ खाए जाते हैं, आपकी जिसके साथ इच्छा हो उसके साथ खाएं। ये देखिए गाइस, methi ke paratha, ये मेथी इस तरह से होती है जिसकी हमने पत्तियां पत्तियां तोड़ ली हैं। बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है, पत्तियां पत्तियां तोड़कर इसको कट कर लेना है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें हमेशा कि पत्तियों को धोकर रख दें और उन्हें सूख जाने दें। सूखने के बाद कट करें, वरना ये कड़वी लगेंगी पराठे, जिससे कड़वे बन जाएंगे। और ये देखिए गाइस, हमने एक कटोरी आटा ले लिया है। ये कुछ फ्लेवरफुल मसाले जो कि हम ऐड करेंगे। ये हमने लिया हुआ है आधा चम्मच धनिया, आधा चम्मच मिर्च, क्योंकि तीखे बनाने चटपटे पराठे होंगे। ये हमने कलर के लिए डाली हल्दी। और ये देखिए हम ले रहे हैं अजवाइन, जो कि एक पिंच है, इसको मसल कर ऐड करेंगे। गाइस ये एकदम पकौड़ों की तरह बहुत टेस्टी यम्मी पराठे बनते हैं। इस नाश्ते को चाय के साथ, मेयोनीज़ के साथ, किसी के साथ खाएं, बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए मेथी डाल दिया और प्याज डाल दिया है और हमने दो चुटकी हींग भी ऐड करी है। आप चाहें तो इसके इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं। और देखिए स्वाद अनुसार नमक डाला है। अब इसका हम डो नहीं लगाएंगे, ये चीज़ आपको देखने वाली है तो आप देख सकते हैं। ये देखिए गाइस, हमने थोड़ा सा दो स्पून करीब ऑयल डाला है। आप इसमें घी भी ऐड कर सकते हैं, मगर इस समय ठंड का मौसम है तो घी जम जाएगा, इसलिए अगर घी डालते हैं तो उसको गुनगुने पानी से डो बनाएं। तो ये देखिए हमने नॉर्मल पानी ले लिया है गाइस, मिक्स करके। और ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे जिससे कि इसमें गांठें ना बने और अच्छे से डो बन जाए। देखिए डो नहीं हम लगा रहे हैं, देखिए बैटर हम बना रहे हैं, किस तरह से बना रहे हैं ये आप देखिए। लास्ट में हम बताएंगे इसमें पानी कितना लगा है। तो ये सब देख सकते हैं गाइस, हमारा बैटर बन गया है पराठों के लिए। तो आप देख सकते हैं कितना लूज़ बनाया है। और गाइस हमने लगभग डेढ़ कटोरी पानी लगा है, एक कटोरी डो में डेढ़ कटोरी पानी लगा है। और अब इसको रखने की ज़रूरत नहीं है, तुरंत हम बनाना शुरू करेंगे। ये देखिए हमने फ्लेम पर तवा रख दिया है अपना, ये हमारा आयरन का तवा है। और गाइस तेल भी लगा दिया है, देख सकते हैं कोई भी तेल आप cooking ऑयल कोई भी ले सकते हैं। ये देखिए गाइस, इस बैटर को हमने अपना तवे पर डाल दिया है और एक पतला पतला सा फैलाएंगे, क्योंकि methi ka paratha है, प्याज पड़ा हुआ है, तो ये बहुत पतला तो नहीं बनेगा, मगर हाँ जितना हो सके उतना पतला आप फैला दीजिए इस पर। और फ्लेम को धीमी रखिए, बिल्कुल धीमी फ्लेम पर अच्छे से पकना है इसको। ये देख सकते हैं गाइस, जितना पतला फैला पाएँ आराम से फैला दें।
जब फ्लेम हम धीमी रखेंगे ना तो हमारा अच्छे से क्रिस्पी पकेगा और जलेगा नहीं। ये देखिए, ढक करके एक सेकेंड के लिए, एक मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे तो ये अच्छे से कुक हो जाएगा। तो ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस, हमारा पराठा हो चुका है और इसके आसपास अब हम ऑयल लगा देंगे। देखिए गाइस, हमारा आय आयरन का तवा है तो इसमें थोड़ा सा दिक्कत करेगा पहले बार में, लेकिन धीरे धीरे करके इसी तरह से हम चुटाएंगे तो ये छूट भी जाएगा। अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन है तो आसानी से आपका छूट जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए गाइस, ये छूट चुका है हमारा पहली बार में। और आप देखिएगा आगे, अभी देखिए पराठा है गाइस, तो इस पर ऑयल लगाना तो अच्छे से बनता है, तो अच्छे से लगा दीजिए। और एक बात कि अगर बिना ऑयल का आप बनाना चाहते हैं तो आप नॉन स्टिक पैन लीजिए, उस पर भी बहुत थोड़े से ऑयल से आप बना सकते हैं। तो ये देखिए गाइस, अच्छे से इसको उलटते पलटते सेक लेना है। अब जिस हिसाब से आप अगर ज़्यादा क्रिस्पी खाना चाहते हैं पराठे को, तो आप इसमें थोड़ी सी सूजी डाल दें या फिर चावल का आटा आप डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी बनता है उससे भी और क्रिस्पी भी हो जाता है। ये देखिए गाइस, हमने ऑयल अच्छे से लगा दिया है। ये देखिए गाइस, अच्छे से देखिए कुक करिएगा। ये देखिए साइड में किनारे जो लग रहे हैं हल्के हल्के से कच्चे, तो उनको घुमाते हुए हमें पकाना है। ये देखिए गाइस, हमारा सिक चुका है, तो इसे हम अब हटा लेंगे। और गाइस, ये बच्चों के लिए बहुत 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 हेल्पफुल होता है, क्योंकि बच्चे मेथी नहीं खाते हैं ऐसे, तो इस पराठे में तो आप मेथी डालेंगे बहुत अच्छे से खाएंगे। तो इसको हम निकाल कर ऐसी प्लेट पर रख लेंगे और दूसरा भी हम इसी तरह से सेकेंगे। ये देखिए हमने दूसरा लगा दिया है तेल दोबारा। और अब देखिएगा गाइस, मिस मत करिएगा। और इसे देखिएगा उसी तरह से पतला पतला हम फैलाएंगे, फ्लेम को हम धीमी ही रखेंगे। ये देखिएगा ढक कर कुक कर देंगे फिर से। गाइस, मेथी हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है और इस टाइम मेथी और सोया बहुत अच्छा सा मिलता है, तो आप बहुत अच्छे से खा सकते हैं, बच्चों को भी खिला सकते हैं और बड़े बुज़ुर्ग जो हैं वो भी खा सकते हैं बहुत टेस्टी से। इसके नए नए नाश्ते बन बन सकते हैं। तो ये देखिए गाइस, सेकंड में कितने आसानी से साफ से छुट गया है और उसको हमने पलट दिया है। गाइस, इसके सेप पर मत जाइएगा क्योंकि ये बहुत बहुत टेस्टी लगता है खाने में।
तो ये देखिए इसी तरह से देखिए कलर देखिए, ये देखिए गाइस जैसे पराठे सीखते हमारे कितना टेस्टी कलर आया है इसका। तो इसको भी निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे पराठे अपने कुक कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस हमारे मेथी के पराठे बनकर तैयार हैं और मुलायम तो इतने हैं जिसका कोई नाम नहीं है, चाहे बड़े खाएं चाहे बूढ़े खाएं, कोई भी खाएं बड़े आसानी से खा सकते हैं और बिल्कुल कड़वे नहीं लगेंगे। तो इसको गाइस हम दही के साथ हमारे घर में ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। इसकी आप मोटाई भी देख सकते हैं पराठों की। तो इसको हम दही के साथ सर्व कर रहे हैं। ये देखिए गाइस मुलायम इतने हैं, चाहे रख कर खाएं, ऐसे आप रख भी देंगे ना घंटे दो घंटे ठंडे भी हो जाएंगे फिर भी इतने मुलायम टेस्टी रहेंगे। और ये देखिए गाइस हमने अपने रख दिए हैं। तो एक इन पराठों को देखकर आप बनाइए ज़रूर और बनाकर अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।